आज हम पढ़ने वाले Tea from Assam तो जल्दी से इस चैप्टर को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें हमें दो बच्चे दे रखे हैं, प्रांजल और राजवीर। जो प्रांजल है वो असम का रहने वाला और ये दोनों क्लासमेट हैं दिल्ली में, ठीक है। दिल्ली में ये दोनों क्लासमेट हैं और जो प्रांजल है वो असम का ही रहने वाला है, ठीक है। अब जो क्या होता है, जो प्रांजल का जो फादर है ना, जिसका नाम बरवा, और वो एक टी गार्डन को संभालते हैं। जो टी गार्डन है उसका नाम है देखिया बारी, ठीक है। अपर असम में, अपर असम मतलब जैसे कि जो असम है उसके डिवीज़न किए गए हैं उसमें अपर असम में, ठीक है। अब जो प्रांजल है उसने राजवीर को इनवाइट किया है गर्मियों की छुट्टियों में उसके घर में, घर पे आने के लिए, विज़िट करने के लिए। अब जो प्रांजल और जो राजवीर है अब वो दिल्ली से असम की ट्रेन ले लेते हैं, ठीक है, मतलब ट्रेन में पहुंच जाते, बैठ जाते हैं। अब ट्रेन में चाय बेचने वाला होता है जो बोलता है चाय गरम गरम चाय, ठीक है। फिर वो उनकी विंडो पे आता है और पूछता है चाय साहब कि मतलब चाय लोगे। जो प्रांजल बोलता है, प्रांजल कौन, असम वाला, ठीक है। प्रांजल बोलता है कि दो कप दे दो। फिर वो गरम गरम चाय को पीते हैं। फिर उस कंपार्टमेंट में ऑलमोस्ट सभी लोग चाय पी रहे थे, ठीक है। अब राजवीर बोलते हैं, राजवीर कौन, जो असम से नहीं था, ठीक है। अब राजवीर बोलते हैं तुम्हें पता है आ, मतलब एक दिन में पूरे वर्ल्ड में 80 करोड़ कप्स बिकते हैं चाय के, मतलब एक दिन में पूरी दुनिया में 80 करोड़ कप्स चाय के बिकते हैं, ठीक है। अब जो प्रांजल बोलता है, अब जो प्रांजल होता है वो बोलता है फ्यू, मतलब वो एक तरह से सरप्राइज़ होता है।
और वो फिर बोलता है कि मुझे नहीं पता था कि चाय इतना पॉपुलर है।
अब जो ट्रेन है वो स्टेशन से चल पड़ती है और जो प्रांजल है वो फिर अपनी डिटेक्टिव बुक पढ़ने लग जाता है। प्रांजल कौन, जो असम का रहने वाला है, ठीक है, वो अपनी बुक पढ़ने लग जाता है। और जो राजवीर है उसको भी बहुत इंटरेस्ट होता है मतलब डिटेक्टिव बुक पढ़ने में, बट वो पढ़ता नहीं है, बाहर देखता है विंडो के। क्यों? क्योंकि वो मतलब वो शहर में रहता था और उसे हमेशा पोल्यूशन वगैरह दिखता था और आज उसे बहुत ज़्यादा ग्रीनरी दिख रही है, हरियाली दिख रही है, तो वो बाहर का व्यू इंजॉय कर रहा है, ठीक है। उसने मतलब जितनी दूर तक देखे उसे हरा हरा हरियाली हरियाली दिख रही थी।
अब चावल के खेत से टी बुशेस आने लग गए थे।
अब जैसे कि जो टी बुशेस थी ना वो बिल्कुल समुद्र की तरह लग रही थी, ठीक है। फिर वहाँ पे उसे दिख रहा था डेंसली वुडेड हील। अब इसका क्या मतलब है, हील मतलब पहाड़ और डेंसली वुडेड मतलब घने जंगल, मतलब उस पर बहुत सारे पेड़ लगे हुए थे उस पहाड़ पर, ठीक है, वो दिखे थे। और जो वो व्यू था ना वो बहुत सुंदर था, बहुत अट्रैक्ट था। अब जो टी बुशेस थी ना वो बोनी लग रही थी। बोनी क्यों लग रही थी, मतलब छोटी लग रही थी। ऐसा क्यों लग रहा था, क्योंकि जो टी बुशेस होती है ना उनके साइड में या फिर बीच में पेड़ लगा दिए जाते हैं बड़े बड़े। क्यों लगा दिए जाते हैं, क्योंकि उनको धूप से प्रोटेक्ट किया जाए, ठीक है, उनको छाया मिल सके इसलिए। तो अब वो जो ट्री थे वो तो बड़े बड़े हो गए और जो टी बुशेस थी वो छोटी हो गई, मतलब वो क्या लग रही थी, बोनी लग रही थी, छोटी लग रही थी। अब टी बुशेस के बीच में डोल जैसी कुछ फिगर्स दिखती है, वो क्या है, किससे कंपेयर किया गया है, टी प्लकर्स को। जो टी प्लक करते हैं ना, मतलब जो वुमेन होती है वहाँ पे, वो टी को निकालती है, टी के सीड को या फिर टी के प्लांट से कुछ भी निकालते हैं यार, पता नहीं कैसे निकालते हैं, तो उनको बोला गया क्योंकि वो डोल जैसी लग रही थी। और कुछ दूरी पे एक गंदी सी बिल्डिंग भी दिख रही थी जिसमें से धुआं निकल रहा था। अब जो राजवीर होता है ना वो एक्साइटेड होके बोलता है प्रांजल को कि देखो ये टी गार्डन है, ठीक है। अब जो प्रांजल होता है वो बिल्कुल भी एक्साइटेड नहीं होता कि भाई मतलब वो वहीं पे पला बड़ा है ना इसलिए। अब वो बोलता है कि अभी मतलब this is a tree country now, अब ये ट्री कंट्री है। और फिर वो बताता है कि जो असम है ना उसके पास सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन है प्लांटेशन का पूरे वर्ल्ड में।
मतलब पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा टी की प्लांटेशन असम में होती है।
फिर वो बोलता है कि अगर तुम अपनी पूरी ज़िंदगी अगर असम की प्लांटेशन भी देखोगे ना तो भी ये ख़त्म नहीं होंगी, मतलब ये इतनी सारी प्लांटेशन है असम में जो चाय की। अब राजवीर बोलता है कि ट्रेन में आने से पहले, मतलब असम आने से पहले मैंने बहुत कुछ पढ़ा है टी के बारे में और मुझे पता चला है कि जो टी है ना, ये तो नहीं पता कि उसको किसने डिस्कवर किया है, बट उसके बारे में बहुत सारी स्टोरीज़ है। अब वो बोलता है कौन सी स्टोरीज़ मुझे बताओ। तो वो बोलता है कि एक तो चाइना की स्टोरी है, एक इंडिया की स्टोरी है। चाइना की स्टोरी ये कि जो चाइनीज़ एम्परर था ना, वो हमेशा अपना पानी गर्म करके पीता था। क्या हुआ कि एक दिन उसकी आ, मतलब जो पानी गर्म करके पीता था ना, उस पानी में कुछ पत्तियाँ गिर गई छोटी सी टहनी पर से। तो फिर जब उसने पानी पिया तो उसका मतलब वो बहुत डिलीशियस लगा, बहुत टेस्टी फ्लेवर आया उस पानी में से। फिर पता चला कि वो तो टी लीव्स थी। फिर वो बोलता है कि दूसरी स्टोरी बताओ, प्रांजल बोलता है। अब इसमें एक इंडियन लीजेंड की भी स्टोरी है। वो क्या है, एक बुद्धि धर्मा एक बुद्धिस्ट होते थे, उनको ना मेडिटेशन के टाइम पे नींद आती थी, तो उन्होंने अपनी पलकें काट दी। अब जब उन्होंने पलकें काट दी ना, उन पलकों से दस टी प्लांट्स उग गए, टी प्लांट्स उग गए। और जब हम उन टी प्लांट्स को मतलब
मतलब पानी में डाल के पीते तो उससे नींद भाग जाती है।
अब राजवीर एक और बात को ऐड करता है कि जो चाय है वो सबसे पहले चाइना में पी गई थी ट्वेंटी सेवन हंड्रेड बी में। और देखा जाए तो जो चाय है और जो चीनी वर्ड है
ये चाइनीज़ से आए हैं।
और फिर जो चाय है वो सिक्सटीन सेंचुरी में यूरोप में पॉपुलर हुआ होगा और वो मेडिसिन की तरह पिया जाता होगा। अब जो ट्रेन होती है वो मरीनी जंक्शन पे जाके रुकती है। फिर वो दोनों लड़के अपना लगेज लेते हैं, सामान लेते हैं और फिर धक्का मुक्की करके उस क्राउडेड प्लेटफॉर्म से निकल जाते हैं। अब जो प्रांजल हैं उसके पेरेंट्स उनके लिए वेट कर रहे थे उन दोनों को रिसीव करने के लिए और फिर वो मतलब अब जाने लग जाते हैं देखिया बाड़ी में। देखिया बाड़ी क्या है? जो टी गार्डन जो उस प्रांजल का फादर मैनेज करता था। अब एक घंटे लगातार ड्राइव करने के बाद वो फिर शार्पली टर्न लेते हैं मेन रोड से और फिर कैटल ब्रिज को पार करते हुए वो देखराबारी ईस्टेट में पहुँचते हैं। अब वो कच्चे रोड पे आ गए थे और उन्हें दोनों साइड टी प्लांटेशन दिख रही थी और जो टी प्लांटेशन थी ना वो सारी सेम साइज़ में काटी हुई थी कि भाई कोई बड़ी या फिर छोटी नहीं थी, सारी सेम साइज़ में काटी हुई थी। अब वहाँ पे ग्रुप दिखता है टी प्लकर्स का। टी प्लकर्स मतलब जो पत्तियाँ तोड़ रहे थे वहाँ पे, जो उन्होंने बैम्बू बास्केट पहनी हुई थी अपने बैक पे और उन्होंने प्लास्टिक एप्रन पहना हुआ था। एप्रन जैसे हम किचन में भी नहीं पहनते, ऐसे उन्होंने प्लास्टिक एप्रन पहन रखा था और फिर वो जो नई नई लीव्स आई हुई थी ना उन्हें तोड़ रहे थे। अब जो प्रांजल के पापा हैं उन्होंने कार को स्लो कर दिया था। क्यों स्लो कर दिया था? क्योंकि वहाँ से एक ट्रैक्टर जा रहा था जिसमें बहुत सारी टी लीव्स भरी हुई थी, मतलब बिल्कुल लदी हुई थी। अब राजवीर बोलता है मिसेस बरवा से, जो प्रांजल के फादर थे, क्या ये सेकंड फ्लश है या फिर स्पार्टरिंग पीरियड है जो मई से जुलाई तक चलता है और इसमें बेस्ट टी लीव्स मिलते हैं, मतलब बेस्ट टी बनती है इन पत्तों की। अब जो प्रांजल के फादर होते हैं वो ये सुन के सरप्राइज हो जाते हैं और बोलते हैं ऐसा लगता है कि तुम अपना होमवर्क करके आए हो यहाँ आने से पहले। फिर वो रिप्लाई देता है
हाँ मिसेस बरुआ, बट मैं चाहता हूँ जब मैं यहाँ से जाऊँ तो मैं इसके बारे में और भी बहुत कुछ सीख के जाऊँ।
अब देखो सेकंड फ्लश का क्या मतलब होता है। ये एक्चुअली सिर्फ बताने का तरीका होता है कि चाय की पत्तियाँ कब चुनी जाती हैं, ठीक है, और उनका स्वाद क्या होता है, ठीक है। और जो सेकंड फ्लश मतलब हम दूसरी बार जब
टी लीव्स को निकाल रहे हैं।
अब मैं प्रेफर करूँगी तुम इसकी एक बार NCERT पढ़ लो, चाहे मोटी मोटी पढ़ लो, बट एक बार पढ़ लो, ठीक है। अब इस चैप्टर में थोड़े से वैसे वैसे वर्ड्स यूज़ हुए हैं तो तुम्हें ऊपर उनके मीनिंग दिख जाएंगे, ठीक है। तुम्हें बार बार परेशानी होना पड़ेगा, गूगल पे नहीं जाना पड़ेगा, और लाइन भी मैंने लिखी हुई है कौन सी लाइन पे कौन सा वर्ड है, ठीक है। तो thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, bye.